अस्सलाम लेकुम आज हम बनाएंगे कढ़ी पकोडी वो भी बिल्कुल नए अंदाज में पुराने तरीके से तो आप बनाते हैं लेकिन आप इस तरीके से बनाएए पहुती टेश्टी कढ़ी पकोडी बनेगी इसके लिए हमने एक किलो दही लेनी है वेट करके एक किलो दही के अंदर 150 ग्राम बेसन जाएगा एक मिजरिंग कप के हिसाब से फुल भर के बेसन लेना है बेसन को चाल लेना है अब हम एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे इसके अंदर हम सारी दही एट कर देंगे अगर जाद अगर नहीं आए तो आप आधाधा करके दो बार में भी इसे ग्राइंड कर सकते हैं अब इसके अंदर सारी दही हमने डाल लेनी है और डाल कर एक कप फुल भर के जो हमने बेसन लिया है ये सारा इसके अंदर डाल लेना है अब इसे ग्राइंड कर लेना है अगर इस तरह से आप करोगे तो इसके अंदर एक भी गुड़ी नहीं रहती है अच्छे से ये मिक्स हो जाता है दोनों चीजे अब एक बड़ा सा भगोना लेंगे इसके अंदर 200 ml यांकि दो बड़े के हिसाब से हम इसके अंदर मश्टर्ड ओयल लेंगे यह हमने सरसों का तेल लिया है इसी के अंदर कढ़ी बहुत अच्छी लगती है अब तेल को गरम कर लेना है जब तेल गरम हो जाएगा तो इसके अंदर हम कुछ समान डालेंगे हम आपको दिखाते हैं एक मीडियम साइज इसके कढ़ी के अंदर बहुत अच्छी लगती है जब दिखाई देती है और अब तेल गरम हो जाएगा तो सबसे पहले हम इसके अंदर लहसुन की कलियां एट करेंगे जीरा डालेंगे और फिर इसके अंदर मेथी दाना डालेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर जब हलक गोल्डन सा कलर इतनी देश्टिने फ्राई करेंगे आप इसके अंदर डालेना है जिंजर गार्लिक पेश्ट दो बड़ी चमच फुल भरके हम ने जिंजर गार्लिक पेश लिया है यह थोड़ा सा पतला था तो हमने के अंदर थोड़ी जादा ही डाले जाती है से कलर बहुत अच्छा आएगा और दो छोटी चमच फुल भरके इसके अंदर डालेंगे पिसा हुआ धनिया यह डाल लेना है और अब इसके अंदर टेस्ट के अच्छे से भून लेना है तो कड़ी तो वैसे पुरानी तरीके से बनाई जाती है लेकिन आप इस तरीके से बनाईए यह बहुत ही टेस्टी बनेगी आप इसे भूनने के हिसाब से अगर आपको जरूरत लगे थोड़ा सा पानी एट कर ले पानी डाल रहे इस मसाले को अच् डही निकाल ली थी ऊपर आपको दिखाई दे रही होगी फोटो में ऐसी तो मैं दिखाना भूल घृती अब इसके अंदर रही और बेशन का जितना भी घुल है वो सारा डाल लेना है और कम से कम दो से गिलास पानी इसके अंदर डालना है दो से धाय गिलास पानी एट कर ले क्योंकि हमें इसे काफी पकाना भी है कम से कम 30-45 मिनट इसे स्लो फ्लेम पर पकाएंगे पकते पकते हुए यह ठीक होती चली जा गयास को कवर कर देना है गयास कम आज पर ही से पकाना है अब इतने हम देखते हैं पकोड़ी पकोड़ी के लिए हमने 200 ग्राम बेशन लेना है इसके अंदर टेस्ट के गोड़िंग नमक डाल लेना है 140 स्पून इसके अंदर पेकिंग सोटर डालना है तीन से चार हरी मेंच बारी काटकर डालेंगे थोड़ा साहरदनिया अब इसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल दे जाएंगे इस तरह का हम घोल तयार कर लेंगे ज्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ज्यादा घाड़ा होगा तो पकोड़ी टाइट बनेंगी अच्छी सोफ्ट न गाड़ा होगा तो पकोडी हाड हो जाती है, यह ठंडा तेल होता है जब भी हाड हो जाती है. अगर ठंडे तेल में आप पकोडी डालोगे. तो इस तरह कि आपको जाली बनी हुई दिखाई देंगी, तो इसका मदलब है पकोडी बहुती sauce और बहुती tasty बनने वाली है. अब कुछ तरीका होता है कुछ टिप्स होते हैं अगर आप फोलो करोगे तो बहुत ही टेश्टी कड़ी पकोडी बनती है और पकोडी बहुत ही सोफ्ट बनती है अब 40-45 मिनट हो गए हैं कड़ी को पकते हुए इसके अंदर डालेंगे अब सारी जितनी भी हमने पकोडी बनाई है डाल लेनी हैं डालने के बार अच्छे से चला लेना है और अब इसके अंदर हम एड़ करेंगे एक छोड़ी चमच के हिसाब से गरब मसाला गरब मसाले का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है जब यह मिक्स हो जाएगा तो हमने जो तरी न खाई नहीं देता सारा अब्जर्ब हो जाता है और हरा दिन डाल कर इसे मिक्स कर लेना है तो देख सकते हैं कितनी बढ़ी आए कड़ी पकोड़ी बनकर तयार हुई है अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक से और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगली वीडि